पिछले कुछ समय से जम्मू-कश्मीर में जो मिलिटेंसी रिलेटेड इंसिडेंट हैं उनमें तेजी आई है। एक के बाद एक, पहले जम्मू में और अब कश्मीर में भी जो है घटनाएं हुई हैं। शुरुआत जो सोनमर्ग से हुई, जहां एक टनल कंस्ट्रक्शन कंपनी के जो रेजिडेंशियल क्वार्टर थे उन पे मिलिटेंट ने हमला किया। इसमें सात लोग मारे गए, जिसमें पांच नॉन लोकल भी थे। उसके बाद दो नॉन लोकल्स को मागम में टारगेट किया गया। बोटपथरी गुलमर्ग एलओसी के पास जो है सेना की गाड़ियों पे हमला हुआ, उसमें चार लोग मारे गए, जिसमें दो सेना के जवान शामिल थे। और उसके बाद जो बड़ा हमला जो श्रीनगर में हुआ, क्योंकि श्रीनगर जो है कैपिटल डिस्ट्रिक्ट है और यहाँ कोई भी अगर हमला होता है तो उसकी जो उसका जो असर है उसका एक रिपल इफेक्ट होता है पूरी घाटी में। तो यहाँ पे एक ग्रेनेड हमला हुआ नवंबर तीन को और बारह लोग, बारह सिविलियन इसमें जख्मी हुए, जिनमें से दो अभी भी जो हैं नाजुक हैं। पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन शुरू की और मल्टीपल टीम्स बनाई गई और आज बड़ा खुलासा किया है आईजीपी कश्मीर ने कि वो केस जो है क्रैक हुआ है। इसमें तीन ओजीडब्ल्यू जो लश्कर तैयबा के हैं वो अरेस्ट हुए हैं। तीनों इखराजपुरा श्रीनगर का इलाका है वहां से हैं और तीनों की जो है अभी क्वेश्चनिंग चल रही है। और भी लोग इसमें मुलव्विस हो सकते हैं, लेकिन ये ग्रेनेड अटैक जो है उन्होंने पुलिस के मुताबिक जो उनके पाकिस्तान में बैठे हैंडलर थे उनकी इंस्ट्रक्शंस पे किया है। इरादा साफ था कि हालात खराब हों और श्रीनगर में जो एक नॉर्मलसी रही है काफी समय से और जो टूरिज्म बढ़ा है और बाकी गतिविधि चल रही है वो उसमें जो है रखना पड़े और इसीलिए ये ग्रेनेड अटैक हुआ था। अभी इसमें तफ्तीश चल रही है, इन्वेस्टिगेशन चल रही है, लेकिन पुलिस का माने तो बहुत बड़ा एक ये सफलता है, क्योंकि बहुत शॉर्ट टाइम में ये केस को जो है इसका इसके तह तक गई है पुलिस और अभी शायद इसमें और अरेस्ट हो सकते हैं। फिलहाल के लिए ये केस क्लोज है, लेकिन अगर आप ग्रेनेड लॉबिंग की बात करें तो बहुत समय के बाद श्रीनगर में या पूरी घाटी की बात करें तो ग्रेनेड अटैक हुआ है। इससे पहले तक कम से कम पांच छह साल पहले ऐसा होता था। पिछले तीस साल में कई सारे ग्रेनेड अटैक हुए हैं, लेकिन ये अलग था क्योंकि बहुत समय के बाद हुआ था और साफ तौर पे श्रीनगर में एक मॉड्यूल एक्टिवेट हुआ था। और अब देखना यह है कि क्या और भी लोग इसमें मुलव्विस हैं, क्या ये जो पूरा एक सर्किट है या फिर यही तीन इसमें जो है इनका इसमें इन्वॉल्वमेंट था। तो बड़ी कामयाबी अगर पुलिस का माने और अभी इन्वेस्टिगेशन जो है इसमें आगे और भी चलेगी। कैमरा पर्सन तारिक लोन के साथ मीर फरीद, श्रीनगर, आज तक।